इंडियन टीवी नियूज देश का तेजी से बढ़ता नियूज नेटफर्क नमस्कार आप देख रहे हैं इंडियन टीवी नियूज आईए आपको ले चलते हैं आज की बड़ी खबर पर जिले की भगवान पुरा तहसील एवं नगरपाली का परिक्षत बिस्टान के द्वारा दन प्रति दिन नगरपाली का परिक्षत की लापरवा ही बढ़ती जा रही है कहीं अतिक्रमन फैला हुआ है तो कहीं आम रास्तों में जल भरा तो कहीं गंदगी फैली हुई है तो कहीं रोड उखडी पड़ी है MP में शुवराज मामा श्री के राज में ये कैसी नगरपाली का है आपको बता दे कि ये मामला नगरपाली का परिक्षत बस्तान के अंतरगत आने वाले शेतर ग्राम बनहेर में नगरपाली का परिक्षत के द्वारा गाउं में ठीक ठंग से नालियां तक नहीं बनाई गई है इस वज़े से घरों का गंदा पानी गाओं के अंदर जाने वाले में रास्ते पर फैल रहा है इस वज़े से ग्रामिनों एवं रहगिरों को आने जाने में कई परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है इसके परशात इंजिन टीवी नियू से ग्रामिनों ने बताया कि लगबर एक हफ़ते से नगरपालिका परिक्षत के करमचारियों के गाओं में नहीं आने से गाओं की गलियों में भी गंदे जल भराओं के कारण पूरे रास्ते खराब हो चुके है इसके साथ ही आधी अधी हफ़ते में एक बार आते भी है तो गाओं बहार नदी के रास्ते से आते हैं और लगबग आधे में से भी आधी ही गाओं की सफाई करते हैं नगरपालिका परिक्षत पूरे गाओं की सफाई एवं मतिक्रमन हटाने में असमर्थ है इस विशे को लेकर ग्रामिनों न नगर परिक्षत के करमचारियों, जन्पद, पतीनिधी, पार्षत गन एवन नगर परिक्षत के कारेले भवन जाकर इस विशे की सूचना देकर कई बार शिकायत भी की है लेकिन इसके बावजूद भी कुछ भी नहीं हो रहा आखों की अंधी और कानों से बहरी नगर पाली का परिक्षत किसी भी विशे को लेकर कोई ठोस कदम उठाने में असमर्थ है इसके साथ ही ग्रामिनों ने ये भी बताया है कि कई बार अगर ब्लॉक्स तर पर कोई अथिकारी नहीं सुनेगा तो फिर डियम साहब को शिकायत करने पर मजबूर होंगे इंडियन टीवी न्यूज पर दिगविजय सिंग की रिपोर्ट न्यूज नेट फार